प्रेंड जैमात अदी फ्रेंड आज इन दो कलर से हम बेबी के लिए बूट बनाना सीखेंगे इस पे मैंने ये 37 फंदे डाल लिए हैं और 37 फंदे डालने के बाद एक दो तीन चार पांच छे धारियां हमने उल्टी उल्टी बनाई हैं अब छे धारियां बनाने के बाद हम दूसरा कलर यहां पे जोइंट करेंगे उल्टी स्लाई पे तो देखिए यहां से हम यह देखिए एक 17 फंदे हम अब इस कलर से बनाएंगे यहां पे दो तीन और यह जो हमारा दूसरा यह वाला कलर है इसको भी हम साथ में लेके चलेंगे आगे तक चार पाच छे शाथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा में पंद्रा शोला और इस तरह 17 फंदे हमने बना लिए 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 और 17 और यह जो तीन फंदे हैं इन तीन फंदों को हम इस कलर से बनाएंगे सेंटर वाल एक, दो, तीन आप देखिए अब आगे वाले फंदे हम ब्राउन कलर से बना देंगे पूरे तो यह पूरी स्लाई में ऐसे ही बना लेती हूं अब देखिए फ्रैंड सीधी स्लाई पे आगे हम तो यह जो मैं बूट बना रहे हूं एक से दो साल के बच्चे के लिए बनाऊंगी आप इसको बड़ा या छोटा कर सकते हैं और मैं आगे बताऊंगे आपको कैसे जो मैं डिजाइन बना रहे हूं उसी डिजाइन को आगे तक बनाऊंगे तो यह बड़ा हो जाएगा और अगर थोड़ा कम बनाऊंगे तो छोटा बन जाएगा तो यह देखिए अब धागा पीछे करके इन तीन फंदों को हम कैसे बनाएंगे देखिए पहला फंदा तो हम उल्टा बनाएंगे धागा पीछे यह वाला हम सीधा बन सबस्क्रानेंगे अब ढिएसे आगे करेंगे और वीस करेंगें रोल्ट स्लाइरी फेर बढ़ाना सीखेंगें आपने एक century लेना है कुरा फिर Knights ऊनके इसे हमारे डिजाइन अच्छे से दिखे तो इस सत्रा फंदे पहले हम ऐसे बना लेंगे यह जो आगे के तीन फंदे हैं इन पर हम डिजाइन बनाएंगे तो देखे यह उन्हें बना लिया धागा इस साइड को करेंगे यह हम ऐसे बनाएंगे और एक फंदा हम ब्राउन कलर से यहां पर बढ़ाएंगे फिर यह वाला फंदा हम उल्टा बनाएंगे फिर एक हम ब्रा एके तो हमारे दो फंदे यहां पे बढ़ गए अब पूरी स्लाई आगे पी ऐसे बना देंगे हम अब देखिए फ्रेंड यहां से आगे 17 फंदे बना लिए मैंने उल्टी स्लाई पे अब सीधी स्लाई पे आगे हम पहले 17 फंदे मैं ऐसे उल्टे उल्टे बनाऊंगी दो तीन चार यहां पे चार धारियों पे हमारे डिजाइन कम्प्लेट होगा यह हमारी दूसरी धारी है एक वार हम ब्राउन कलर से फंदे बढ़ाएंगे और एक वार हम ग्रीन कलर से तो देखिए ए वाला फंदा हम उल्टा बनाएंगे फिर धागा पीछे करा इसको फिर आगे करा ए हमने ब्राउन कलर से बनाया फिर धागा पीछे करा ए वाला हम सीधा बनाएंगे जो सेंटर वाला फंदा है फिर धागा आगे करेंगे इसको उल्टा बनाएंगे फिर धागा पीछे करे अगर लाकल इसको उल्टा बना देंगे फिर द्रावां पीछे करेंगे वला और ब्राउन वला आगे करके यह 17 फंदे हम उल्टे बना लेते हैं और इसके बाद उल्टी स्लाय हम यह 17 फंदों के उल्टी बना के फिर मैं दिखाते हूँ आपको आगे हमने कैसे डिजाइन बनाना है यहाँ पर हमने एक बार हमने ब्राउन बनाया एक बार हम ग्रीन से बढ़ाएंगे फिर एक बार ब्राउन से एक बार ग्रीन से अब देखिए फ्रेंड एक 17 फंदे तो हमने बना लिए ब्राउन से अब ए वाला हम बनाएंगे ग्रीन से और यह वाला हमारा ब्राउन है तो यह हमारा सेंटर वाला फंदा है जो सीधा चल रहा है यहाँ पे तो इसके दोनों साइड हमने फंदा बढ़ाना है तो अब हमारा यह ब्राउन आगया अब हमारा यह ग्रीन आएगा एक वार इसके साथ ब्राउन आएगा एक वार ग्रीन वाला ऐसे बना लिए फिर एक ग्रीन और बढ़ा लिए एक बार हम ग्रीन बढ़ाएंगी एक बार हम ब्राउन से बढ़ाएंगे याँ अब धेखें अब यह शत्रा फंदे तो हम पूरे उल्टे बना लेंगे ऐसे और सीधी स्लाइप पर आगे दिखाती हूँ आपको अब देखे फ्रेंट ये 17 फंदे थो हमने बना लिए आप धागा पीछे करेंगे जो हमारे जिस कलर का है उसको वैसे ही बना देंगे ये हमने उल्टा बनाया धागा पीछे करा ब्राउन कलर आगे लेके आए ये हमने ब्राउन बनाया उल्टा अब धागा पीछे ब्राउन वला आगे लेके आएंगे सिर्फ हमने उल्टी स्लाईयों पे हमने फंदे बढ़ाने है सीधी हमने जैसे हमारे फंदे हैं उनको वैसे ही बढ़ाते जाना है अब ये 17 फंदे में बना लेती हूँ पूरे उल्टे उल्टे और उल्टी स्लाई पे भी 17 फंदे बना लेती हूँ फिर दिखाती हूँ याँ पे अब ये देखे फ्रेंट 17 फंदे हमने बना लिए तो ऐसे धागा इस साइड को क्रॉस करेंगे ये वाला तो हम उल्टा बनाएंगे ऐसे जो जो कलर है उसी से बनाएंगे ये वाला ऐसे बना लिया अब ये वाला हम ग्रीन कलर से बनाएंगे इसके साथ है जो सीधा फंद है इसके साथ हम ब्राउन से बनाएंगे पहले हमने एक ग्रीन से बनाया एक बार हम ब्राउन से बढ़ाएंगे फिर इसको उल्टा बना लेंगे अब फिर एक बढ़ा और आगे के फंदे एक ब्राउन एक गरीन एक प्राउन एक गरीन और आगे के 17 फंदे फिर हमें उल्टे-उल्टे बना लेंगे आगे अभी 17 फंदे फिर हमारा एक डिजाइन चार धरियों पर कंप्लेट हो जाएगा आठ स्लाईयों पर फिर हम दो फंदे इस साइड बढ़ जाएंगे दो साइड पहले 17 फिर 19 फंदे हो जाएंगे तो यह देखे एक दो तीन धरी होंगे यह हमारे लास्ट धरी है इस डिजाइन की ऐसे फिर हम एक डिजाइने खत्म कर देंगे पहले वाला तो इस तरह फंदे मैं बना लेती हूँ अगली स्लाइपे हमें यह वाला यह और यह वाला यह दो फंदे इस साइड में जोड़ लेंगे और यह डिजाइन हमारा यहां पर खत्म हो जाएगा तो देखे वह मैं आगे दिखाऊंगी धागा आगे करके हमने एक ग्रीन बनाया एक ब्राउन बनाया एक ग्रीन बनाया यह फिर ब्राउन बनाया और इसको हम सीधा बनाएं जो सेंट्र वाला फंदा है उसको हम हमेशा सीधा ही बनाएंगे पिरे ब्राउन बनाया यह ग्रीन बनाया यह ब्राउन बनाया यह वाला ग्रीन बनाया और अगले 17 फंदे फिर हमें ब्राउन बना देंगे ऐसे देखे यहां पे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ फंदे होगे हमारे सेंटर के तीन फंदे थे, तीन इस साइड बढ़गे, तीन इस साइड बढ़गे तो यह पूरी स्लाई में बना लेते हूं ब्राउन की अब देखे, चार धारियां बनाने के बाद, जो उल्टी स्लाई पे हम आएंगे उसके बाद यह जो दो फंदे हैं, इनको हम इसी में जोड लेंगे पहले सत्रा बनाए, अब अठारा और यह उननिस, यह हम ब्राउन के कर देंगे अब इसके बाद फिर से हम वही डिजाइन चलाएंगे, एक, दो, और यह देखे, इस सेंटर वाला फंदा है, जो सीधी फली यहां पे दिख रही है तो इसके साथ अब हम एक गरीन बढ़ाएंगे, ऐसे फिर इसको उल्टा बना लिया, फिर एक गरीन और बढ़ा देंगे तो ऐसे ही चार धारियां बनने के बाद हमें डिजाइन यहां पे पहली धारी वाला खतम कर देंगे अब देखिए यह जो दो फंदे हैं इनको हम ब्राउन बना देंगे, एक, दो, तीन, तो अब हमारे फंदे उन्नीस हो गए यहां पे फिर हम चार धारियां ऐसे बनाएंगे, तो दो फंदे फिर इस साइट बढ़ जाएंगे, दो उस साइट, फिर हमारे 21 फंदे बनेंगे तो इस तरीके से आप बनाते जाएए अब हमारी ये पहली धारी फिर से कॉंट होगी यहां पे तो चार हमने बना ली अब ये पांच भी धारी है ये पहली धारी कॉंट करेंगे चार धारी है इसके बाद फिर हम बैसे ही बनाएंगे और फिर दो फंदे साइट जोड लेंगे और तो देखे अब 19 फंदे हम बनाएंगे इस पांच वी धारे पे है यह देखे पहल गए 17 फंदे हमने बनाए अब यह 18 और 19 अब धागा पीछे करेंगे ग्रीन बनाएंगे अब यह वाली फली जब हमारी पूरी हो जाएगी तो इसको भी हम ऐसे ही इस साइड जोड़ देंगे सिर्फ हमने सेंटर वाला फंदा ही सीधा बनाना है बाकियों को हमने उल्टा बनाना है देखे दूसरा डिजाइन हमारा ही यहां पे स्टार्ट हो गया अब इसके बादे 19 फंदे हम पूरे ब्राउन के बनानाएंगे अगली चार धारियां जब हमारी कंप्लीट हो जाएंगी तो यह दो फंदे फिर हम इस साइड में जोड़ लेंगे फिर अगली बनेंगी तो दो और जोड़ देंगे तो ऐसे मैं बना लेते हूं इसकी लेंद फिर दिखाते हूं आपको देखिए फ्रेंड यह दस तारियां बन गई हमारी और यह वाला कलर में यहां पे ले गई हूं साथ में अब इसी कलर से हम बूट का निचे वाला पार्ट बनाएंगे एक दो तीन चार और पांच बनाएंगे तो एक से दो साल के बच्चे के लिए अगर इससे बड़ा बना आपने तो इस डिजाइन बढ़ा दीजिए अब देखिए अब दोनों से लाइया हम उल्टी उल्टी बनाएंगे ब्राउन वाला कलर हम हटा देंगे और इसी कलर से हम अब सभी फंदों को दोनों साइड से उल्टा उल्टा बनाएंगे पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21 पंदे हमारे साइड होगे और बीच में डिजाइन के 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 और 21 से हैं अब यह देखिए 55 फंदे हैं टोटल है हमारे तब दोनों साइड से हम इन 55 फंदों को उल्टा बनाएंगे देखिए इस तरह आठ है दस धारियां बनाएंगे दोनों साइड से तो यह मैं बना लेती हूँ फिर दिखाते हूँ आपको देखिए पहली धारी हमारी बन के आ गई ऐसे हमने यह बेबी का पांगर पतला है तो आठ धारियां बना लीजिए अगर जादा मोटा है तो दस अब भी फंदों को बंद कर देंगे देखिए एक फंदा बनाया पीछे वाला उपर से उतार देंगे ऐसे थोड़ा हमने इसको लूज लूज बंद करना है टाइट नहीं करना है बंद तो इस सभी फंदे में ऐसे बंद कर लेती हूँ अब देखिए फ्रेंड इसको सीलेंगे हम यह ऐसे उल्टा करेंगे और यह बला पार्ट पहले सीलेंगे तो जो धागा यहां पर बचवा उसी सील देंगे हमें इसी कलर से सिल दूँगी में ब्राउन बला भी कर दो अब ये जो धागा वचा हुए इससे हम आगे वाला पाट सी लेंगे अब देखिए अब यहां से आगे सी लेंगे हमें आप यह बिए अब यहां में अब यहां में गुलाए में से लेंगे इस्त्री किसे अब इसको थोड़ा खीच लेंगे यहां पर टाइट करके पक्का कर देंगे और यह जो एक्स्ट्रा धाग है इनको काट लेंगे तो सीधा करके दिखाते में आपको यह इसी इस तरए किसे सोल बनके आया हमारा अब बे देखिए फ्रैंड इस तरीके से बनके आया हमारा बेवी भूट एक साल से छैकर दो साल के बच्चे के लिए अगर इस से बड़ा बनाना है आपको तो इस डिजाइन बड़ा लीजिए तो यह बड़ा बन जाएगा और यह देखे बहुत ही सुन्दर तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को थेंक्यू